पूरी नहीं होने पर 15 अगस्ट से हड़ताल पर जाने का फैसला किया था ये हड़ताल अनिश्चत कालीन है ऐसे में फिल्मों और टीवी शोज की शूटिंग पर काफी असर पड़ सकता है फेडरेशन का कहना है कि निर्माताओं की संस्थाओं ने 2015 से शुरू कर अगले 5 साल तक प्रती साल के हिसाब से वरकरों की मजदूरी में एक फिक्स रकम बढ़ाये जाने का वादा किया था मगर यह वादा पूरा नहीं किया गया पहले साल सिर्फ 13 प्रतिशत बढ़ाये गए और उसके अगले साल 7.5 फीज़ दी बतादें कि फेडरेशन ने उपर बताई मांग के आलावा 12 गंटे की शिफ्ट की बजाये 8 गंटे की शिफ्ट, मेडिकल इंशियो रेंज, सेट पर साफ सफाई, मजदूरों की खाने की सही विवस्था और साफ टॉयलेट उपलब्द करवाने जैसी मांगें भी सामने रखी है इस फेडरेशन से कामगारों की बाई से युनी अन जुडी हुई है मगर अलाइड मजदूर इवनी अन एम यू दो धड़ों में भंक गया है जिसमें से एक खड़ ताल के विरोध में है